Hello. Question number 15. Two current carrying conductor are placed on smooth surface as shown in figure. दो करंट कैरिंग कंडक्टर्स हैं, आप देख सकते हैं। Then for conductor C D, C D वाला जो हॉरिजॉन्टली रखा हुआ है कंडक्टर, उसके लिए पूछ रहे हैं। A and alpha are acceleration and angular acceleration respectively. ध्यान से करते हैं इस क्वेश्चन को। इसको मैंने नाम दे दिया conductor 1, इसको मैंने नाम दे दिया conductor 2। तो conductor 2 की कहानी हमसे पूछ रहा है कि conductor 2 के ऊपर कुछ एक्सेलरेशन या एंगुलर एक्सेलरेशन होगा या नहीं होगा, ये हमसे पूछा जा रहा है। तो हम लोग चेक कर लेते हैं। सबसे पहली बात होगी क्या कि ये वाला जो कंडक्टर है ना, फर्स्ट वाला, फर्स्ट वाले की जो magneticfield lines होंगी, जो फर्स्ट वाले की magneticfield lines होंगी राइट साइड पे, क्योंकि फर्स्ट वाला कंडक्टर जो है वो सेकंड वाले के लेफ्ट में रखा हुआ है, ठीक है। तो फर्स्ट वाले के राइट पे जो magneticfield line होगी, देखो करंट ऊपर जा रहा है तो magneticfield lines होंगी अंदर की तरफ। ऐसे मैं बना के दिखाता हूँ आपको। करंट ऊपर, इधर राइट साइड पे मैग्नेटिक फील्ड होगी अंदर और यहाँ से आ जाएगी बाहर, ऐसे होगी magneticfield lines, क्योंकि अपन राइट हैंड रूल लगाएँगे ना इसमें, राइट हैंड थंब रूल, तो ऐसे। तो इसके राइट साइड में मैग्नेटिक फील्ड होगी अंदर और फिर इधर से आए इसके लेफ्ट साइड पे, कंडक्टर के लेफ्ट साइड में बाहर, अंदर बाहर, अंदर बाहर, ऐसे होंगी magneticfield lines, है ना। तो इसके राइट साइड पे magneticfield lines अंदर की तरफ होंगी। इतना क्लियर हो गया। तो मैंने यहाँ पे बना दिया और लिख दिया बी वन, मतलब फर्स्ट कंडक्टर की इस रीजन में जो magneticfield lines होंगी वो होगी अंदर की तरफ, ऐसे अंदर की तरफ, और इधर होगी बाहर की तरफ। यहाँ से डॉट लगा देते हैं यहाँ पे, लाइक दिस। तो ये है एक करंट कैरिंग conductor, सेकेंड वाला करंट कैरिंग conductor है और मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है, ठीक है। तो whenever a current carrying conductor is kept in magnetic field, what will happen? It will experience a force. Yes और नो? फोर्स लगेगा कितना? B I L sine theta, ठीक है। अब जो पॉइंट इंपॉर्टेंट है वो ये है यहाँ पे कि इस पे जो फोर्स लगेगा वो हर पॉइंट पे अलग-अलग फोर्स लगेगा, वेरिएबल होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ से लेकर यहाँ तक कुछ आर डिस्टेंस है, यहाँ से यहाँ जाऊँगा तो डिस्टेंस बढ़ रही है तो मैग्नेटिक फील्ड घटेगी, तो B I L sine theta होता है ना फोर्स, तो साइन थीटा तो अपना 90 हो जाएगा, तो फोर्स क्या रह जाएगा? बी आई एल। अब मैग्नेटिक फील्ड ना यूनिफॉर्म नहीं है। <clears throat> अब हर सेगमेंट पे, इस वाले सेगमेंट की बात करूँ तो इस वाले सेगमेंट के लिए इस, अ, फर्स्ट वाली वायर का डिस्टेंस कुछ और है, इस वाले सेगमेंट के लिए डिस्टेंस वायर का कुछ और है, इस वाले सेगमेंट के लिए डिस्टेंस कुछ और है, तो मैग्नेटिक फील्ड भी कुछ और होगी। भाई ये वाला जो सेगमेंट है वायर का वो ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड में है, ये वाला कम मैग्नेटिक फील्ड में है, ये वाला और कम है, और कम है, और कम है, तो फोर्स भी कम लगता जाएगा क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड भी कम है। क्योंकि फोर्स किसके प्रोपोर्शनल होगा? बी आई एल होता है ना फोर्स, तो अगर magneticfield भी कम होती जाएगी तो फोर्स भी कम लगेगा। तो यानी कि जो इसका पीछे वाला पार्ट है, ये वाला पोर्शन है, इस पे ज़्यादा फोर्स लग रहा होगा और इस पे, इस वाले आगे वाले पार्ट पे कम फोर्स लग रहा होगा। तो फोर्स तो लग रहा है, तो फोर्स है तो एक्सेलरेशन है, ध्यान रखना, नेट फोर्स है देयरफॉर एक्सेलरेशन भी होगा, ठीक है। फोर्स की डायरेक्शन कैसे पता लगाते हैं, ये वाला फॉर्मूला होता है F equals to I L cross B. जैसे मैंने आपको F equals to Q V cross B बताया है राइट हैंड पाम रूल से, चार्ज पे लगने वाला फोर्स ऐसे ही वायर पे लगने वाला फोर्स आप सेम मेथड से राइट हैंड पाम रूल से पता लगा सकते हो। यहाँ पे ये हो जाएगा आपका फर्स्ट वेक्टर, ये हो जाएगा सेकंड वेक्टर और ये हो जाएगा थर्ड वेक्टर। तो एल क्रॉस बी, फिंगर्स को फर्स्ट वेक्टर की डायरेक्शन में, एल की डायरेक्शन क्या है, जो करंट की डायरेक्शन है वही एल की डायरेक्शन होती है। तो एल, करंट जा रहा है राइट साइड में तो एल, ठीक है, एल, magneticfield अंदर, क्रॉस बी, थंब कहाँ पॉइंट कर रहा है ऊपर, एल क्रॉस बी, थंब ऊपर। क्लियर हुआ? तो यानी कि इस पे ऊपर की तरफ फोर्स लगेगा। तो मैंने एक डायग्राम बनाया, देखो जो पीछे वाला पार्ट है सबसे कोने वाला, उस पर सबसे ज़्यादा फोर्स, फिर फोर्स कम, फिर और कम, फिर और कम, फिर और कम। तो ओवरऑल तो ऊपर की तरफ फोर्स लग रहा है, तो यानी कि ऊपर की तरफ इसका एक्सेलरेशन होगा, होगा कि नहीं होगा? होगा। तो एक्सेलरेशन जीरो नहीं है। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन में दे रखा है एक्सेलरेशन जीरो है, गलत है, एक्सेलरेशन जीरो नहीं होगा। तो अब दूसरा पॉइंट अपन को चेक करना है कि इसके पास क्या अल्फा होगा, क्या इसके पास एंगुलर एक्सेलरेशन होगा। एंगुलर एक्सेलरेशन तभी होगा जब ये गोल घूमेगा, जब ये गोल घूमेगा तभी आएगा ना इसके पास एंगुलर एक्सेलरेशन। अब देखो सपोज करो ये मेरी रॉड है, ये रॉड है मेरी। अब मैं रॉड का, यही वाली रॉड है, ये वाला एंड जो है ये सी है, ये वाला एंड डी है। जो सी वाला पार्ट है इसका, रॉड का जो सी वाला पार्ट है, सी वाले पार्ट पे ज़्यादा फोर्स लग रहा है ना, देखो आप यहाँ पे ये सी लिखा हुआ है मैंने, ये सी है और ये डी है। तो जो रॉड का सी वाला पार्ट है, सी वाले पार्ट पे ज़्यादा फोर्स लग रहा है और इस वाले पार्ट पे कम फोर्स लग रहा है। तो ये वाला पार्ट पे ज़्यादा फोर्स लगेगा तो क्या घूम नहीं जाएगा, ऊपर भी जाएगा और घूम भी जाएगा। तो दोनों मोशन होंगे, एक तो ऊपर जाएगा और दूसरा ऐसे जाएगा ऊपर। तो क्योंकि ये वाला फोर्स ज़्यादा है, इस साइड पे फोर्स ज़्यादा लग रहा है, तो ये इसको ऊपर ले जाएगा। अगर दोनों तरफ सेम फोर्स लगता तो दोनों, ये वाला एंड भी और ये वाला एंड भी, दोनों एंड सेम स्पीड से ऊपर जाते, क्योंकि इधर ज़्यादा फोर्स लग रहा है तो ये वाला पहले ऊपर चला जाएगा तो गोल घूमेगा, तो एंगुलर एक्सेलरेशन भी आएगा। तो इसलिए ये रॉड गोल भी घूमेगी, एंगुलर एक्सेलरेशन भी होगा, लीनियर एक्सेलरेशन भी होगा। तो अपना आंसर कौन सा ऑप्शन ठीक होने वाला है, सेकेंड वाला सही हो जाएगा। Thank you.